यहाँ पर हमने इससे इंटिग्रेट करना है देखो यह जो question एक particular type का question है कभी भी आपका पास question इस तरह से मिले कि एक यहाँ पर x लिखा हो और फिर x की power में कुछ power हो उसकी और फिर plus 1 करके हो या plus 2 करके हो ऐसे यहाँ पर power 4 भी हो सकती है 100 भी हो सकती है तो हमें क्या करना होता है कि इन दोनों की power को हमको एक जैसा बनाना है यह पहला step है अब उसके लिए क्या करना है उसके लिए उपर नीचे x की power 3 का multiply करना है तो करते हैं सबसे पहले हम यही काम करेंगे तो यह हो जाएगा उपर तो आएगा x cube और यहां पर denominator में है x power 4 x power 4 minus 1 ठीक है ओके और अब आप समझ कोंगे कि क्या करना है हम put करेंगे x की power 4 equals to t और यह differentiate होगा तो होगा 4 x cube dx equals to dt तो clearly x cube dx हमें मिल जाएगा 1 upon 4 dt तो जो हमारे पास integral है यह हो जाएगा देखो x cube dx के जगए 1 upon 4 dt आएगा यानि 1 upon 4 यह है integration 1 upon देखो x की power 4 जो है वो t है t minus 1 लेकिन जो numerator में x cube dx है उसके जग़ा पे 1 upon 4 तो मैंने पहले लिख दिया है यह dt है है न यह चीज़ समझ आ गी है और अब होगा partial fraction 1 upon t times t minus 1 equals to a upon t plus b upon t minus 1 और यह हो जाएगा 1 equals to plus b t I mean of course यहाँ पे भी यह है और यहाँ पे भी हमारे पास यह है लेकिन वो कट जाना है इन दोनों ने तो इसलिए मैंने यह नहीं लिखा है यह समझ आ गया यहाँ पर अगर हम t को put करते हैं 1 a और b हमें निकालने है तो उसको निकालने के दो तरीके हैं आप जान चुके होंगे अभी तक अच्छे से coefficient को equate करना और यह वाला जो मैं कर रहा हूँ यह थोड़ा ज़्यादा कर्मिनियन लगता है 1 put किया तो हो जाएगा 1 equals to यह तो 0 हो गया b तो b आ चुका है 1 और अगर हम put करें t equals to 0 तो हो जाएगा 1 equals to और यह तो 0 हो गया तो यहानि यहां से मिल जाएगा a equals to minus 1 a और b हमें मिल चुके है तो जो i होगा that is ठीक है न यानि हमारे पास यह है और जो यह वाला हिस्सा है उसको हमने यह partial fraction की form में लिख दिया है और a और b भी हमारे आ चुके है तो अब इन सब को combine करके जो i है integral that is 1 upon 4 integration a upon t a है minus 1 तो minus 1 upon t plus b which is 1 यह आ जाएगा 1 upon 4 और अब यहां पर हम इससे integrate करेंगे तो minus log t plus log t minus 1 plus c और यह हो जाएगा 1 upon 4 log t minus 1 upon t क्यों? क्योंकि यह minus वाला है तो इसलिए यह denominator में आएगा और हम value आपस put कर देंगे t जो हमने assume किया था x power 4 तो यह हो जाएगा log x power 4 minus 1 upon x power 4 और यह हमारा final answer है I hope आपको यह solution अच्छे से समझा आगया होगा अच्छे से समझा आपको यह होगा